आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर जिला प्रशासन पूरी तरह सजग है। वहीं लोकसभा चुनाव में नामांकन दाखिल करने पहुँचे प्रत्याशियों के लिए दुर्ग कलेक्टर एवं निर्वाचन अधिकारी के निर्देश पर कलेक्ट्रेट परिसर में बैरिकेड लगाकर व्यवस्था की गई है। chattisgarh में आगामी लोकसभा चुनाव का आगाज होते ही जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन पूरी तरह से सजग है। इसी कड़ी में दुर्ग कलेक्टर एवं निर्वाचन अधिकारी ऋचा प्रकाश चौधरी के निर्देश पर दुर्ग कलेक्टर परिसर में पूरी तरह से व्यवस्था की गई है। इसे लेकर पूरे परिसर में बैरिकेड लगाकर पुलिस व्यवस्था कराई जा रही है ताकि आम नागरिक और चुनाव में हिस्सा ले रहे प्रत्याशियों को किसी प्रकार की असुविधा न उठाना पड़े। बता दें, नामांकन दाखिल करने की अंतिम तिथि शुक्रवार 19 अप्रैल और नाम वापसी की अंतिम तिथि सोमवार 22 अप्रैल तक है। दुर्ग कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी ऋचा प्रकाश चौधरी के निर्देश पर दुर्ग कलेक्टर पर व्यापक तैयारियाँ की गई है, जिसके चलते पूरे परिसर में बैरिकेड भी लगाए जा रहे हैं।
और ना एक सामने का बनाना है।
इस दौरान संसदीय निर्वाचन दुर्ग न्यायालय कलेक्टर कक्ष क्रमांक चार प्रथम स्थल कार्यालय कलेक्टर दुर्ग में नाम निर्देशन कक्ष की व्यवस्था की गई है। अभ्यर्थी, उनके प्रस्तावक एवं निर्वाचन अभिकर्ता सभी मिलाकर अधिकतम पाँच व्यक्ति ही रिटर्निंग ऑफिसर के कक्ष में प्रवेश कर सकेंगे। साथ ही यहाँ 100 मीटर के दायरे तक अभ्यर्थी तथा उनके अभिकर्ता के कुल तीन वाहनों को ही आने की अनुमति होगी, जिसमें वाहनों के उपयोग हेतु पूर्व से अतिरिक्त जिला दंडाधिकारी से अनुमति प्राप्त करना अनिवार्य होगा। ACN news के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की report.